Hello mamalog, welcome है आप लोग का फिर से एक बार मेरा चैनल में। तो आज हम लोग जा रहे थे ULLUBERIA और ई वाला जो ब्रिज है, ई वाला देखिए गुगली ब्रिज। यहाँ पर हम लोग को घुगनी खाते खाते जा रहे थे गुगली ब्रिज से। तो हम लोग को जाना था ULLUBERIA, एक तो गप्पा जहाँ से फ़ोन आया था तो बोला था आने के लिए, तो काफ़ी दूर था और आपका मतलब धूप भी बहुत ज़्यादा था, गरम से तो आर फट रहा। तो हम लोग बोला कि बाइक लेके नहीं जाएंगे, गाड़ी में जाएंगे। तो आधा रास्ता पहुंचा तो हम लोगों को लग गया भूख। और यहाँ पर देखिए एक आदमी आप लोगों को नज़र नहीं आया और इतना दूर था कि हम लोगों को तो लग रहा था कि दीघा ही आ रहे थे हम लोग, जा रहे तो जा रहे, जा रहे तो जा रहे। बहुत मुश्किल से हम लोग को रास्ता में एक ठो दुकान नज़र आया जहाँ पर मिल रहा था मिठाई, संदेश, लेमचा, गुलाब जामुन। तो हम लोग को कुछ समझ में नहीं आया। लास्ट में एक एक तो हम लोग सिंगाड़ा खाया। अब हम लोग का दिमाग में ये चल रहा था कि सिंगाड़ा खा तो लिया, कहीं जाके उधर सिंगाड़ा देखने भी मिल जाएगा तो क्या होगा। तो फिर हम लोग जैसी जैसी आया और ई वाला देखिए, ई पेट्रोल पंप है, माझीपाड़ा पेट्रोल पंप। तो आप लोग को यहाँ पहुँचना है, गूगल में सर्च करके माझीपाड़ा पेट्रोल पंप, और वहाँ पहुँच करके हम नंबर दे दे रहे, वो नंबर में आप लोगों को कांटेक्ट करना है और वो लड़का आके आप लोग को रिसीव कर लेगा। अब देखिए रिसीव तो कर ली हम लोग, और रिसीव करने का बाद ऐसा जगह घुसा दी जहाँ से एक ही गाड़ी आने जाने का जगह है। देखिए जगह ही नहीं है। वो तो कैसी कैसी करके हम लोग जा रहे थे बाबा, हल्का सा भी चक्का अगर इधर उधर होता तो हम लोग गिर जाते खेत में। फिर भी गोरू देखने के लिए क्या क्या करना पड़ता है मामा बोलिए। बहुत ही आसरा लेकर के दिल में गए थे कि बीस पच्चीस हज़ार का गोरू मिल जाएगा वहाँ पर आप लोगों के लिए। आप लोग इतना हमको मतलब बोल रहे पचास साठ का गोरू रेंज का गोरू दिखाने के लिए, तो आप ही लोग के लिए गए वहाँ पर ताकि पचास साठ का गोरू रेंज का मिल जाए। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। देखिए हम लोग पहुँच गए उसका घर। उसका घर में टोटल नौ दस तो गोरू है। तो बहुत गर्म था, चटक अंदर गए और जाके पहले तो पाँच दस मिनट बैठा, हवा खाया, ठंडा पानी पिया। उसका बाद उठ के गए उसका गोरू देखने के लिए। तो देखिए ये सब उसका गोरू है। यहाँ पर लाइन से आप जो देख रहे चार तो इसमें से बैल है। देखिए ये चारों जो है बैल है, चारों बड़ा बड़ा बैल था, तीन ठो वाइट एक ठो लाल, और उसका पास चार ठो गोरू भी था। देखिए उसका बगल में जो देख रहे बैल उल का बगल में जो है दो ठो यहाँ पर गोरू है, और दो ठो गोरू जो है वो दूसरा जगह मतलब बगल ही में है। तो टोटल चार ठो गोरू और चार ठो बैल है इसका पास।
तो मामा लोग बहुत कोई कमेंट कर रहा है कि कम दाम का गोरू दिखाने के लिए, पचास हज़ार चालीस हज़ार का गोरू दिखाने के लिए, तो उस सब दाम का गोरू तो मामा अभी मिल ही नहीं रहा। दिमाग ख़राब हो जा रहा घूरते घूरते, समझे। मतलब ऐसा कि बदन हाथ भी दर्द हो जा रहा है, गाड़ी का तेल भी ख़त्म हो जा रहा है, लेकिन गोरू दाम का मिल रहा नहीं। जहाँ जा रहे अस्सी हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख, एक लाख साठ हज़ार, ऐसा ऐसा दाम बोल रहा है। तो हम कहाँ से गोरू पचास हज़ार का लाए बोलिए। और पचास हज़ार का जो गोरू दे रहा है, जो दाम बोल रहा पचास हज़ार जो गोरू का, तो वो गोरू तो ऐसा है कि आप मतलब क्या ही बोलिएगा। देखिए ये सब गोरू देखिए माशाल्लाह अच्छा गोरू है, हाइट कम है गोरू का, लेकिन गोरू गोल मटोल है। देखिए तो इसका पास चार ठो गोरू था और चार ठो बैल। गोरू दोनों अच्छा था, खूबसूरत है दोनों गोरू, गोल मडोल है। ठीक है, आप लोग को बाहर निकाल के भी दिखाएंगे। तो ये वाला वीडियो जो है वहाँ का व्लॉग हम लोग टोटल दो तीन जगह गए थे, तो दो पार्ट में आएगा, इसलिए कि एक वीडियो काफ़ी बड़ा हो जा रहा था, जिसका वजह से हम एक वीडियो में नहीं बनाए, दो वीडियो कर दिए, दो पार्ट कर दिए। आप लोग देखिए, आप लोग भी जा कर के पसंद करिए। और रेट इन लोग का क्या है आप लोग को वो भी वीडियो में बता देंगे, ताकि आप लोग को समझ में आए कि इतना दूर जाना आप लोग के लिए सही होगा कि नहीं होगा। इसलिए कि कोई भी मामा उतना दूर जाएगा, जैसे कि हम लोग वहाँ से मतलब शेरे पंजाब सिर्फ सोलह किलोमीटर था, तो आप लोग सोच लीजिए कितना दूर है। तो उतना दूर जा कर के अगर हम लोग को सही गोरू सही सौदा नहीं मिला तो फिर क्या ही बात है। आप लोग देखिएगा, दाम सुनिएगा, उसका बाद आप लोग डिसाइड करिएगा कि आप लोग को उधर जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। ये वाला देखिए, ये माल तो बैल है लेकिन बहुत खूबसूरत है। हमको तो पहले देख के लगा था कि गोरू है, इसका जैसा शेप वेप है, लेकिन जब फिर इसका सही से देखा पीछे जा कर के तो नहीं समझ में आया कि गोरू नहीं बैल है। चार ठो बैल था इसका पास, चार ठो बैल, चारों अच्छा था। हाइट बहुत ज़्यादा नहीं है, एवरेज हाइट है, लेकिन चारों माल्डो गोल मटोल है। तो आप लोग इसका बैल भी देख सकते हैं, ठीक है, बाहर निकाल के आप लोग को ये भी दिखाएंगे। और बहुत सारा जगह अभी जाना बाकी है, मामा जा रहे हैं, बात हो रहा है, वीडियो भेज रहा है, लेकिन दाम ऐसा बोल रहा है कि दिल नहीं कर रहा जाने का, आड़ा टेढ़ा दाम बोल रहा है, जो मुंह में आ रहा बक दे रहा।
इसीलिए समझ में नहीं आ रहा जाए नहीं जाए। आप लोग का जो है कमेंट आ रहा है कम रेंज का गोरू दिखाने, लेकिन कम रेंज का गोरू मिल ही नहीं रहा। दाम ही ऐसा बोल रहा वो लोग कि छाता लोटा हेरा दे रहा। मतलब गांव देहात में जा कर के भी अगर ऐसा ऐसा दाम सुनने को मिलेगा तो आदमी क्या करेगा बोलिए, समझ में नहीं आ रहा। देखिए ये वाला माल देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त माल है, एकदम गोल मटोल है और बैल है, बहुत ही अच्छा शेप लेकर के। और उसका बगल में देखिए ये है दीवाल धार बैल, जो कि बहुत ही खेड़ा है, समझे। और सबसे ज़्यादा हाइट यही वाला बैल का है, ठीक है। ये भी गोरू बहुत अच्छा है, मतलब काफ़ी भारी है, वजनदार है। तो इसका पास टोटल चार टो बैल और चार टो गोरू है। तो पार्ट वन में इसका चार बैल और दो गोरू कवर करेंगे और पार्ट टू में इसका दो गोरू और एक दूसरा जगह गए थे वहाँ पर का तीन चार गोरू जो है वो कवर करेंगे। तो आप लोग को सब दिखाएंगे, प्राइस का साथ दिखाएंगे, टेंशन मत लीजिए। आप लोग बोलते हैं प्राइस बोलो प्राइस बोलो, तो प्राइस भी बोलेंगे। अब आप लोग डिसाइड करिए कि आप लोग को जाना चाहिए या आप लोग को प्राइस सही लग रहा है, कितना दाम होना चाहिए, आप लोग का हिसाब से हमको कमेंट में बताइए, ताकि अगला भी देखे और उसको भी समझ में आए जिसका गोरू है। तो ये है देखिए बैल नंबर एक, जो कि बहुत ही मतलब ज़बरदस्त था। उसका देखिए बदन का मोटाई देखिए, चौड़ाई बहुत ही चौड़ा था, समझे। थोड़ा सा खाली पेट इसका बड़ा है, लेकिन माल में वजन है और खूबसूरत भी है, एकदम गोल मटोल है और वाइट हो रहा है एकदम, लग रहा फेयर एंड लवली क्रीम लगा के आई से। देखिए इसका शेप भी बहुत अच्छा, झालर उलर भी है, ठीक है। और ये सब बैल जो है मतलब देख के आप लोगों को समझ में नहीं आया कि बैल है, लग रहा कि देख के कि गोरू है। देखिए मतलब ऐसा खूबसूरती लेकर के कोई भी वैसा नहीं है, मतलब बैल लोग होता है ना, एक एक तो देख करके समझ में आ जाए कि वो बैल है, लेकिन इसको आप देख के नहीं समझ पाइएगा। इसका चेहरा उहरा इतना अच्छा है और बनावट भी बहुत अच्छा है, बस खाली पेट थोड़ा सा इसका बेढब है। खैर वो कोई बात नहीं है, अभी टाइम है, तब तक थोड़ा सा गोश्त बढ़ेगा बदन में तो पेट जो है वो थोड़ा मेकअप में आ जाएगा। बगल में मामा इधर तालाब भी था, गरम तो इतना भयानक लग रहा था कि दिल कर रहा था कि कपड़ा उपड़ा उतारे जम मार दे तालाब में, लेकिन फिर हम लोग बोला नहीं, पानी भी तो इतना गर्म होगा कि हम लोग बॉयल हो जाएंगे फिर, इसीलिए बर्दाश्त करके मामा खाली ठंडा पानी पी रहे और दिमाग ठंडा कर रहे। तो ये वाला बैल देखिए, बैल नंबर एक देख लीजिए, बहुत अच्छा था, भारी था। ये वाला बैल का उसका आस्किंग प्राइस है एक लाख साठ हज़ार, देख लीजिए आप लोग, जो है आप लोग का सामने है, दाम आप लोग को बता दिया, जो अगला मांग रहा है एक लाख साठ हज़ार। उसका बाद निकालेंगे, देखिए दो नंबर बैल जो है वो निकाला जाएगा, जो कि है लाल। ये वाला माल तो बहुत खूबसूरत था, शेप बहुत अच्छा था, चांद सिंह है, सलामी वलामी अच्छा है, गोल मडोल है, ठीक है। खाली इसका आँख से थोड़ा सा देखिए काजल बह रहा है, काजल लगाया गया था इसको वीडियो करने के लिए, तो इसीलिए उसको जल रहा थोड़ा, जिसका वजह से आँख से इसका जो काजल है बह रहा है। लेकिन माल देख लीजिए, माल में फुल गेटअप है, ठीक है, और पीछे का भी बनावट उनावट बहुत अच्छा है, पूरा शेप वाला माल है इडो, समझे। हाइट इसका थोड़ा सा शॉर्ट है, मतलब उतना भी शॉर्ट नहीं, एवरेज हाइट जो रहता है वही है, लेकिन माल बहुत खूबसूरत है, एकदम फुल लाल है और बैल भी है तो वजनदार है। देखिए, देख रहे इसका चौड़ाई देखिए, पीठ पीछे का जो कुल्लड़ देखिए इसका कितना चौड़ा है। सलामी उलामी भी अच्छा है, सिंग भी अच्छा है, देखिए एकदम चांद सिंग है, ठीक है, और चौड़ाई बहुत अच्छा है ये बैल का। ये वाला बैल भी हमको बहुत पसंद आया मामा, ठीक है। इसका हम सोचा था कि बात करेंगे, लेकिन फिर हम बोला नहीं आप लोग पहले ले लीजिए, हमको क्या, हम तो बाद में भी कभी भी ले लेंगे, पहले आप लोग लीजिए। तो आप लोग देखिए इडो बैल देख के पसंद करिए और उसका नंबर दे देंगे, उसको कांटेक्ट करके जाइए, जाके सामने से देखिए, देख करके पसंद करके ले लीजिए। लेकिन पहले रेट आप लोग सुन लीजिए कैसा रेट है, उसका बाद डिसाइड करिएगा आप लोग को जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। ये वाला जो बैल है इसका भी आस्किंग प्राइस उसका था एक लाख साठ हज़ार, समझे। बैल बहुत अच्छा है, गोल मडोल है, लेकिन दाम का हिसाब से आप लोग जज करिए कि सही बोल रहा है कि गलत बोल रहा, कितना तक होना चाहिए नहीं होना चाहिए, आप लोगों को तो सब अंदाज़ा है। गोश्त का दाम आप लोग देख रहे कैसा है, उस हिसाब से कैलकुलेट कर लीजिए। उसका बाद पहले फ़ोन करके बात करिए, अपना दाम बताइए उसको, अगर देखिए थोड़ा बहुत नीचे आ रहा है तब जाइए, नहीं तो ऐसे जाना इतना गर्म में मामा मेरा हिसाब से जो है ना पैसा का भी बर्बादी है और अपना सेहत का भी खराबी है, इसलिए कि बहुत ज़्यादा ही मतलब धूप और बहुत ज़्यादा गर्म है, बर्दाश्त का जो है ना बाहर हो जा रहा। उसका बाद देखिए ये है तीन नंबर बैल, जो कि हमको पर्सनली बहुत पसंद आया था, बहुत ही खूबसूरत था ये, एकदम चमक रहा था, वाइट था। और इसका सलामी देखिए, मतलब अच्छा शेप का बैल था, ज़्यादा भारी नहीं है, लेकिन गोल मटोल है, शेप अच्छा है, ख़राब शेप नहीं है, पेट वेट सब शेप में है, पीछे का भी अच्छा, सिंगाड़ा किसी का नहीं है, ठीक है। अच्छा हुआ सिंगाड़ा खा करके गए थे तो हम लोगों को सिंगाड़ा देखने को आज नहीं मिला। इसीलिए रास्ते में आप लोग भी कोई भी जगह गोरू देखने जाइए, पहले दो दो सिंगाड़ा और कचौड़ी खा लीजिए। तो आप लोगों को कहा है वहाँ जाके रसगुल्ला देखने को मिलेगा, और अगर रसगुल्ला आप लोग खा के जाइएगा तो वहाँ फिर आप लोग को सिंगाड़ा और कचौड़ी देखने को मिलेगा। इसीलिए कभी भी जाइए सिंगाड़ा कचौड़ी खा के जाइए, रसगुल्ला खा के मत जाइए। देखिए माल ईडो बहुत हेवी था, शेप वाला गोरू है, झालर पट्टी भी इसका बहुत अच्छा है, सिंग विंग भी एकदम एक हिसाब का है, ठीक है। ई वाला जो माल है इसका उसका आस्किंग प्राइस है एक लाख पचास हजार, डेढ़ लाख। देखिए आप लोग बैल कैसा है, कैसा लगा आप लोग को बताइए, कमेंट करिए। और भी तीन चार तो नया नया गप्पा का वीडियो है, वो सब आएगा बहुत जल्द। तीन चार जगह आप लोगों के लिए गए हैं, उसमें छोटा छोटा गोरू है, लेकिन उसका भी दाम तो मामा बड़ा बड़ा बोल रहा ना, गोरू छोटा है लेकिन दाम बड़ा बोल रहा। ये लोग ऐसा दाम बोल रहा है कि आप लोगों को क्या बताए, मतलब कि इतना छोटा छोटा गोरू का ये सब दाम बोलेगा तो इंसान हार्ट से ही गोरू ले लेगा। देखिए ये बैल हमको बहुत खूबसूरत लगा और हमको पता है आप लोग को भी इसमें से जो जो मेरा mamalog वीडियो देख रहा है उन लोग को भी ये वाला बैल तो काफ़ी पसंद आएगा, इसलिए कि था बहुत अच्छा चीज़। लेकिन दाम जो मांग रहा है वो थोड़ा ऊपर मांग रहा है, उड़ के मांग रहा है अभी, समझे। वो लोग भी देख रहा है कि आया है वीडियो बनाने तो थोड़ा कस्टमर आ गए, इसीलिए दाम वो लोग जो है थोड़ा बढ़ा के मांग रहा है। लेकिन ये भी बोला है वो कि आप अपना दाम बोलिए, नीचे आएगा। तो आप लोग देख लीजिए उस हिसाब से उसको दाम बोलिए, नंबर उसका दे देंगे आप लोग को। ऐ जो भाई है इसका नंबर आप लोग को दे देंगे, इसी का सब गोरू है, ठीक है। अब तीन दो बैल, एक ठो जो बैल था काफ़ी खेड़ा था तो इसीलिए उसको बोला नहीं निकालेंगे, ठीक है। उसका बाद आ गया देखिए गोरू, ये वाला है गोरू माल्टो, देखिए ये भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। गोल मडोल है, पीछे का शेप इसका काफ़ी अच्छा है। देखिए हाइट उसका जितना भी गोरू सब बिहारी गोरू है, तो हाइट आप लोगों को उतना मिलेगा नहीं, और हाइट जहाँ मिलेगा वहाँ पर थोड़ा पैसा भी आप लोगों को ज़्यादा देने होगा। तो ये वाला गोरू जो है मीडियम हाइट का है, गोल मडोल है, और इसका जो है आस्किंग प्राइस है एक लाख चालीस हज़ार। देख लीजिए सही से आप लोग देख लीजिए, पचास साठ का गोरू पता नहीं आप लोग को कब दिखा पाएंगे। तो जो आप लोग को दिख, दिख रहा है, जो आप लोग को दाम हम बता रहे हैं, अभी फ़िलहाल यही सब रेंज का गोरू हर जगह मिल रहा है मामा। मार्केट में मतलब दाम बहुत ही उड़ उड़ के चल रहा है। सबको लग रहा है कि सबका पास बहुत पैसा है, जागा डेढ़ लाख दाम बोलेगा, अगला एक लाख साठ हज़ार दे के खरीद लेगा। सब यही सोच रहा कि हम जब हम डेढ़ लाख दाम बोलेंगे अगला खुश हो जाएगा, बोलेगा इतना कम दाम बोल रहा तुम मेरा तरफ से दस हज़ार आर ले लो, एक लाख साठ हज़ार ले लो। तो ऐसा वो लोग सोच रहा, समझे। मतलब क्या ही आप लोगों को बताया। हम लोग गए इतना गर्म में धूप में जा कर के देखा तो ये दाम बोल रहा है, अच्छा खैर इसका चीज़ है, ये अपना हिसाब से दाम बोल रहा है। अब उसका आप उसको बीस हज़ार बोलिए, तीस हज़ार बोलिए, आपका ऊपर है, उसको जहाँ समझ में आएगा जितना पोसाएगा देगा। लेकिन दाम तो खैर ही थोड़ा बहुत ही ऊपर मांग रहा था, ज़्यादा मांग रहा था। बैल उल का तो एक हिसाब से चलो ठीक है, बड़ा बड़ा है, लेकिन गोरू का जो इतना दाम बोली हमको समझ में आया नहीं। खैर हम उसको कुछ बोला नहीं, हम बोला ठीक है वीडियो हम डाल देंगे, बाकी जो है तुम समझ लोगे अपना, जो भी कस्टमर लोग दाम बोलेगा या जो भी होगा। लेकिन आप लोग को हम इतना ही बोलेंगे मामा, पहले फ़ोन में बात कर लीजिएगा, सटा सटी में आएगा तब फिर जाके सामने से गोरू देखिएगा और बात करिएगा, इसलिए कि बहुत दूर है। ऐसे जाना जो है मतलब मेरा हिसाब से सही नहीं है। हम तो खैर आप लोगों के लिए गए थे वीडियो करने के लिए, तो कोई बात नहीं है, लेकिन आप लोग जाइएगा उतना दूर और जा कर के ऐसा दाम में पड़ेगा नहीं तो जाना आप लोगों का बेकार हो जाएगा। और गर्म भी बहुत ज़्यादा, ठंडा का टाइम है नहीं, chakallas करने का भी एक तो टाइम है। ज़्यादा गर्म में chakallas करिएगा ना तो फिर भारी पड़ जाएगा। ये वाला देखिए, ये वाला माल्टो का बोली से एक लाख बीस हज़ार। इसका भी हाइट उतना नहीं है, सब गोरू का हाइट जो है सब एवरेज हाइट है, सब जो हाइट शॉर्ट है, लेकिन माल था सब अच्छा गोल मटोल था, ठीक है, लेकिन दाम थोड़ा सा ज़्यादा है। देखिए ये वाला गोरू भी अच्छा है, इसका मांगा है एक लाख बीस हज़ार रुपया। तो आप लोग देखिए इसका थोड़ा सा सिंगाड़ा। गोरू तो मामा मिला नहीं सही दाम का, तो हम लोग को मिल गया रास्ता में प्याजू और कचड़ी, तो सोचा वही खाते हुए चले, क्योंकि देखिए गोरू ग्राम में आप लोगों को मिले या नहीं मिले, प्याजू कचड़ी आप लोगों को मिलेगा। तो आप लोग भी जाइएगा तो प्याजू कचड़ी ज़रूर खाइएगा, इसलिए कि वहाँ पर का यही जो है जो है सस्ता है। बाकी गोरू जो है वो काफ़ी महंगा है। गोरू लेने के लिए जाना है आप ग्राम में भी जाने के लिए आप लोग को समझ लीजिए कुछ ना कुछ पेपर लेके जाने होगा।
तो हम लोग खाया प्याजू कचड़ी, थोड़ा सा पेट भरा और चपनी में वहाँ से हो गए खुलतम। तो इसका बाकी सारा गोरू का वीडियो जो है वो पार्ट टू में आने वाला है। तब तक के लिए चैनल से जुड़ा हुआ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, और भी बहुत सारा गप्पा आने वाला है, ठीक है। तब तक के लिए मामा लोग को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और मिलेंगे मामा अगला वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।